नमस्कार मैं हून अंधिता पांडे और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं राहू के गोचर के बारे में राहू प्रवेश करेंगे मिठून राशी यह निकि अपने उच्छ राशी में करकर राशी से करकर राशी में राहु ने काफी कुछ intensity के साथ काम किया था और आप साथ बहुत सारी लोगों के feedbacks हमारे पास आए जिन्हों ने कहा कि उनके उपर काफी हतक हमने जो वीडियो में बोला था वैसा ही चरितार्थ हुआ उसके लिए हम तहे दिल से आपका धनिवाद करते हैं मित्वन राशी में प्रवेश करेंगे 7 मार्च को लेकिन बली पूर्ण रूप से प्रवेश होंगे 23 मार्च 2019 को यह यहां पर रहेंगे पूरे लगभग 18 मेहने तो यानि की 23 स्तर्मबर तक का राभू का प्रवेश, राभू का प्रवाव मित्वन राशी में रहेगा अब मिदोर राशी में राहू की प्रवेश करने से किन के लिए अच्छा रहेगा, किन के लिए थोड़ा सा कश्रकारी रहेगा, ये सारी चर्चा इस वीडियो में अवश्य करेंगे, लेकिन उससे बहले आपसे एक रेक्वेस्ट है, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते मुझसे कॉंटाय करिये नंबर में, इस इमेल आइडी में, आप मेरी वेबसाइट को भी देख सकते हैं, मेरी वेबसाइट का इड्रेस है www.nanditapandi.biz, वहां पे भी मैं आपके प्रशनों के उतर देती हूँ, और रहू की अगर बात होरी तो केतु की कैसे बात ना करें, क् ये तो दोनों छाय अग रहे हैं, और चंद्रमा के नोडल पॉइंट्स भी माने जाता हैं, रहूर के तो दोनों ही अपनी उच्छ राशिस्त हो करके मितुल एवन धनु राशी में प्रवेश करेंगे, और इसके साथ सभी राशी वालों को बहुत कुछ प्रभाब भी दें आपकी कुंडली का, यानि कि जो फर्स हाउस है, यहां से हम देखते हैं कि आपकी लगन राशी का है, जैसे कि इस उधारन में अगर देखा जाए, तो इसमें यहां नमबर वन लिका है, नमबर वन का मतलब होता है, यहां पे आपका लगन जो है, वो एरीज है, यानि कि चंद्रमा को यहाँ पे डाला है नमबर 4 के साथ यानि कि चंद्रमा यहाँ पे नमबर 4 के साथ है तो जो आपकी मून राशी हो जाएगी करकराशी आपने क्या देखना है राहू यहाँ पे मिथुन राशी में प्रवेश करेंगे तीन नमबर के साथ और केतु यहाँ पे तो इस चीज को आपने ध्यान रखना है जब मैं बोलूंगी कि लगन से या मून राश्री से राहू का ट्रांसित आपका अगर एरीज लगन है या एरीज मून राश्री है यह तो अधारण था कि कैसे आप अनलाइज करेंगे किस तरह से आप उसको एक ढंक से समझ पाएंगे कि आपकी लगन राश्री या चंदर राश्री के हैं राहू और केतू का जब भी ट्रांसित होता है हमको एक बात ध्यान करनी कि यह चाया ग्रह और यह ग्रह बहुत जल्दी प्रभावित हो जाते हैं कोई भी ग्रह उनके साथ अगर आप यूती कर लें वहां पे राहू जो रहेगा उसके बाद राहू जो है शुक्र के साथ रहेगा तो काफी कुछ यहां पर एक स्ट्रेस्फुल समय सभी राश्री वालों के लिए रहेगा डिपेंडिंग कि राहू किस स्थान पर आपकी कुडली में गोचा करें साथ में ब्रेश पर एप्रुल के मैने में धनुर राश्री में जाएगा यानि के केतू के साथ वो यूती करेंगे और वहीं पर शनी भी बैठे में तो कुछ प्रभाव उस वज़े से भी रहेगा और उसके पश्याद 5 निवेंपर के बाद वो केतू के साथ और शनी के साथ स्थापित हो जाएगे फिर से उनके अपने ही घ सितंबर से देख रहे हूं क्योंकि तीस अपरिल से अठारा सितंबर तर का शनी वक्री रहेंगे तो शनी वक्री होने की वज़े से थोड़ा सा केतू के साथ उनका डिटाश्मेंट हो जाएगा सेपरेशन हो जाएगा यह बैसिकली कुछ-कुछ ऐसे गोचर के ट्रांजिट स्थान पर वो विधनु राशी में तो केतू होते हैं मोक्ष के कारक, ध्यान, धर्म के कारक उस सरफ में काफी प्रगारता बड़ेगी जिस भी स्थान पर जाएगे लेकिन शनी के साथ होने की वज़ज़े कई बार जादा वैरागी की स्थित्थी उत्पन कर देते हैं अव आपके राशी के हिसाब से राहू जो है आपके तृत्य स्थान यानि के पराक्रम स्थान पे जाएंगे और साथ ही साथ के तू जाएंगे आपके पाकिस्तान पे पराक्रम स्थान में जाने से आपके अपने छोटे भाई-बेनों के साथ बहुत अच्छे संबंद होने वाल लेकिन अब क्या होगा, अब आपके रिष्टे जो है आपने छोड़े भाई बैनों के सांथ बहुत मधूर होते जाएंगे, आपकी बागपटूता भी बड़ेगी, और साथी साथ आपके रेलेशन्शिप एरे, आने कि PR स्कल्स में जबर्दास उचाल आएगा, हो सकता है, कम्मिनिकेशन का किसी भी नया फॉर्म में आपका बहुत इंट्रेस्ट आए, जाए वो मीडिया हो, या SEO मार्केटिंग हो, जो इंटरनेट मार्केटिंग हम कहते हैं, वो हो सोशल साइट सो, सोशल मीडिया जिसे हम बोलते हैं, उसकी तरफ रुझान हो, या फिर कोई करती उत्पन करना हो, या लोगों उसे मिलना चुला, बड़े सारे यार दोस्त आपके इस बीच बनने वाले हैं, सेहत में भी आपके लिए बहुत इंप्रूमेंट्स आएगा, और साथ ही साथ विदेशी नागरिकों के साथ या स्ट्रेंज अंजान लोगों के साथ भी ग्योदेगी संभावना ही रहेंगी, लेकिन शनी और केतु जब भी साथ आते हैं, तो इतना सब कुछ मिलने के बाद भी आपको लगेगा कि छोड़ो क्या करना है, वागी सारी चीज़े तो चली रही हैं, तो जादा ध्यान ना दिया जाएगे, मिलना भागी साथ देते व अगवान नरायन के सामने नत्मस तक होके उनसे आश्रवाद लेना है, उन्हें कच्छी हल्दी की गांठ चड़ाएं और साथी साथ केसर युक्त दूद चड़ावा करें, वो भी आपको बफ़ोट जादा फ़लेगा. रहु आपके दित्य स्थान पे जा रहा है और के तू जाएगा अस्ट्रम स्थान पे, दित्य स्थान पे रहु के जाने से वाख पटूता में रुझान आपका और ज्यादा बढ़ेगा, हलांके मैं से लेकर के चुलाई तक का में, यहां पे थोड़ा अन्बंस ही रहेगी, इक एंजाइटी रहेगी, बोलें के कुछ लोह, समझेंगे कुछ और, तो अपनी वानी पे अपने स्याम रख नएखरा किूंकर रहु कि रहु मंगल के साथ रहेगा, पर रॉहू सूरी के सांथ रहेगा और दोनु सूरी के साथ रहु सूरी मない सांथ रहू और बना देता ह आगपचूता के द्वारा, अपनी व्यवहार को शरता के द्वारा आप अपनी जाती, विरादरी में, नाम, यश, सब प्राप्त कर सकते हैं और कुछ political gains या political activities में भी रुजहान आपका होने लगेगा। मुझे अचानक से बहुत कुछ धनागमन के भी chances दिखाई देते हैं क्योंकि राहु एक दम से एक मुष्ट पैसा आपको ले करके आता है और बिक्कुल unknown resources से ले क्या आता है लेकिन यहाँ पर एक काईदे की बात आपको ध्यान रखनी चाहिए, क्या ध्यान रखना है अगर आ अचानक से accidental situation बना देते हैं लेकिन क्योंकि के तु उचके रहेंगे उस वज़े से आपको यहाँ पर काफिया तका protection भी मिलता दिखाई देता है आपने करना क्या है कुत्तों की सेवा करनी है कुत्तों की सेवा करिए शनी गादान करिए बहुत आपके लिए शुब रहेगा और अगर आप अमवरस्या को करते हैं तब तो बहुत ही उत्तम स्थितियां आपके लिए बन्ये शुरू हो जाएगी मितन राजशी वालू के लिए राहु तो आपके लगने में बैठा है अब जब राहु लगने में बैठा है लेकिन उच्चका अब बैठा है तो suddenly personality में बड़े सारे changes आप लेकर के आएंगे आपका बोल्चाल का तरीका, आपके एक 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 एटिट्यूड में चेंजेस, इस तरह के चेंजेस आप बहुत ज़्यादा देखने वाले हैं, अपने आप में सदन बदलाब जाएंगे पॉलिटिक्स में इंट्रेस्स आपका बहुत जाद बढ़ना शुरू हो जाएगा, विदेश गमन के भी आपके बहुत अच्छे जांसे हैं, खलताएं आपको मिल रही हैं, जहांस में आप बिलकुल भी एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, राहु जोधा बहुत स्मार्टली आपक में शनी भी वक्री है, राहु के सांथ, ग्रहन योग सूरी का बन जा रहा है, और मंगल सांथ में आजा रहा है, राहु मंगल जब भी सांथ होते हैं, तो उखरता लेके आते हैं, बहुत जादा गुस्से में भी आ सकते हैं, कोई भी एक्स्रन ले सकते हैं, जो आपके लेकिन स्तिथियां जब आपके कंट्रोल से बाहर हो तो इश्व की शरण लेना ना भूलें ताकि इन मुसीबतों से आपको मुक्ती मिलें बिसनस पार्टनर्शिप्स आपके लिए इस साल बहुत अच्छी नहीं रहेंगी, कष्ट हो सकता है, कभी तो बहुत इंटेंस रहेंगे, लेकिन कभी-कभी क्या होगा कि आप खुदी इंट्रेस्ट नहीं देंगे, जिस वज़े से हो सकता है कि आपके पार्टनर भी आपको तोड़ा सा धिलाई बढ़ते हैं और धोका भी देते हैं, फूजा पार्ट, मेडिटेशन, ध्यान इस तरह की चीज़ों में आप बहुत ज़दा इन्वाल हो जाएंगे, आपको उपाय क्या करने है, आपने कंबलों का दान करना है, जहां पे चारिटी में दवाईयां मिलत आपके खतम हो जाएंगे, करकर राशी वालों के लिए राहू का गोचर हो रहा है आपके बारवें स्थान पर याने की व्याय स्थान पर, व्याय स्थान में होने से कभी-कभी तो व्याय होगे, लेकिन ओबर और मुझे विदेश गमन, विदेश यात्राएं बहुत होंगे, MNCs में काम करते हैं, सदली प्रमोशन मिल सकता है, या कोई नई MNC में जौब भी मिल सकता है, उस सरह के इस्थिया आपके बन सकती हैं, विदेश यात्राओं द्वारा या फॉरेंडर्नर्स के द्वारा आपके लिए बहुत कुछ यहां पर पॉजिटिव फ्राप से कष्ट हो सकता है, छड़े कर्मे केतु जाने से आपके डेली अक्टिविटीज बहुत बढ़ जाएंगी जहां तक धर्मकर्म के कारियों से रिलेटेड हो, आपका पूछा पार में बहुत जादा मन लगेगा, आप अपने नौकर चाकरों के साथ भी उनको भी बहुत एडिटेशन की तरफ रुझान या धर्मकर्म कार्मी तरफ रुझान बढ़ाती है, कोई हो सकता है कि किसी गुरू को आप साधनी की सोचें या कोई नई किताबें पढ़ें या कुछ ऐसा करें जिसकी वज़े से आपकी इनर इनलाइटनमेंच की प्रॉसस एक्टिवेट हो आपने अपने नीचे जो सफाई करम चारी है या फिर आपके नीचे जो काम करने माले सर्वंस हैं उनके लिए कुछ अच्छा करना चाहिए और उनको लेदर की प्रोडेक्ट्स अगर आप देते हैं गिफ्ट में जैसे जीउते हो गए चपले हो गई या चपले हो गई यह बहुत ही शुब रहता है और आपके लिए बहुत अच्छी यहां पर स्ट्रेंथ लेकर आएगा और साटन को और ज़्यादा स्ट्रॉंग करता जाएगा सिंह राशी वालों के लिए राहू का ट्रांजिट आपके ग्यार में घर पे हो रहा है और यहां पे राहू नैचरली बहुत अच्छी सित्यू में चले जाते हैं बहुत स्ट्रॉंग इंडिकेशन्स देते हैं आपको बड़ोतरी के लिए गेंस के लिए मुझे रगता है कह बड़े बाइबैनू के साथ भी रिष्टे बहुत मधूर होते जाएंगे उनकी गाइदन्स मिलेंगे उनका सपोर्ट मिलेगा जिस वज़े से इस्तित्या नुकूल होते जाएंगी और फाइदे भी आपको खूब सारे होंगे रहू कि अकाधश भाव में आने से प्रॉप से आपको फाइदे हो सकते हैं अचाना फाइदे भी होते वे दिखाए देते हैं और दुश्मनों के उपर भी आप इनको मात करते जाएंगे केतु का बंचमस्थान में जाने से आप धारमिक कारियों की तरफ अत्यन्त रुची के साथ आप कारे करेंगे किताबें लिख सकते हैं कि नहीं किताबें पढ़ सकते हैं या किसी भी तरह के ऐसी अकाडमिक स्टडी जिसमें तंत्र मंत्र जोतिश आधी का भी स्थान हो या नॉलेज हो ज्यान हो उसको आप पढ़ने की कोशिश करेंगे लेकिन केतु क्यूंकि आपके पांस लाइफ कर्मो संबंद जो कई जन्मू से आएवे संबंदूं के गुरु जो है वो अचानक से एकडम से आपकी उनसे मुलाकात हो जाती है उनके द्वारा ब्लेसिंग से आपके सारे कार या सिद्ध होते जाते हैं तो बहुत सुन्दर और मत्धूर स्थिट्यू में आप चले जाते हैं श तोड़ा तोड़ा अवरोध हैं लेकिन ओवराल फाइदे काफी अच्छे रहेंगे नरायन के मंदर में जा करके उनको साथ बदामदान करने हैं और साथी सान्मनी मन प्रातना करनी है कि वो आपके परम गुरु बन करके आपको ब्लेस करें तो वो जिब आपके साथ आपको ब्लेसिंग्स देंगे तो अपने आप ही आपकी चीजें ठीक हो जाएंगे विश्णु सहस्र नाम का पार्ट आपके लिए बहुत शुक्र रहेगा कन्या राश्रिवानों के लिए राहू का गोचर आपके कर्म शेतर में जा रहा है यानि कि करियर के स्थान पर जा रहा है राहू जब करियर के स्थान पर जाते तो 100% पॉलिटिक्स में कुछ ना कुछ इंट्रेस्ट लेकर के आते हैं चाहे बैक्स्टेज पॉलिटिक्स करे या फ्रंट होकर कि पॉलिटिकल इंट्रेस्स ले आपके लिए जबर्दस गेन की सिथियां यहां पर यह राहू की पोजिशन बनाती है बॉसस के साथ टॉप बॉसस के साथ भी आपका कुछ ताल मेल बड़ा अच्छा बैठेगा जिसकी वज़े से आपको फाइदे भी काफी अच्छे होते दिखाई रेते हैं अवर ओल ग्रोथ का पीरिड लेगा लेकिन यू नीच भी कैफूल कि आपको ध्यान कहां पर देना अपने ध्यान यह देना है कि किसी प्रकार के मैनिपलेशन को बहुत अधिक उसमें ना करें स्वेशली मिड में से लेके जुलाई 23 तक के बीच का जो फेज है उस ताइम पे ना करें क्योंकि यह आपके वापस बलट करके आपको कष्ट दे सकता है और मितुन राशी में यहां पे बोचर कर रहा है तो आपके लिए बहुत ही सुन्दर सित्या है अला कि कन्या राशी वालों के लिए तोड़ा सा दहिया का भी असर कि क्या हो गया कि आप बिलकुल भी घर की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं हलांकि घर में आपके हवन यग यादी कुछ भी अच्छे धार में कृत्य होने की चांसे बहुत स्ट्रॉंग मुझे इस पूरे डेड़े साल में दिखाई होते हैं कि माता सिहत है उसकी तरफ आपक के लिए शूब रहेगा कश्टू से आपको मुक्ती मिलेगी घर में जो एंजाइटी टेंशन होता है वो भी काफियांता का शांत होना शुरू हो जाएगा तण्ला राशी वालों के लिए जबरदस फाइदेयाि समय होते वे दिखाई सके रहू आपके भागे स्थान पर उच्चके होके गोचार करें निःव राहु भागे में उच्चका हो करके गोचार करें तो भागे उनित्ती नहोँ ऐसा तो संबभ नहीं है तो भाग्य उनि समय ब्रेश्पत की सिथियां भी इपरिल के मैने में तो कुछ ऐसी सिच्वेशन बन सकती हैं यहां पे एकदम से आपको फाइदे अच्छे हो जाए मध्य माई से लेकर के मध्य जुलाई जुलाई एंड तक का में थोड़ा सा ध्यान रहें क्योंकि राहू के साथ जुग्रह आरहें वो बहुत अच्छे ग्रहे नहीं आरहें क्योंकि पहले मंगल आ रहें पर उसके बाद सूर्य आ रहें फिर शुक्र आ रहें तो यह थोड़ा सखलेश वाली स्थियां पैदा कर देते हैं तो मांजसिक पेंशन जादा रहता है लेकिन रहू का उच्छ होना नवंभा करेंगा आपको एक स्ट्रेंथ देगा और साथ ही साथ यात्राइं करेंगे नए लोगों से आप मिल सकते हैं हो सकता है कोई नए स्प्रिचल टीचर उठा करके आपको सद्नली अट्रैक करें और आप उनके पास जाकर के बोलें कि नहीं मुझे आप इसे बस सारा ज्यान प् बन सकते हैं यह भी हो सकता है कि foreign country में आपका बड़ा डम से डिवल्प होना शुरू हो जाए और आप उनके बार में ग्यान प्राप्त करने की कोशिछ करें या कोई foreign ौरु भी बन सकता है आपका तो कुछ उससर है कि Sitya मुझे दिखाई देती है यह बहुर बढ़ा स्ट् आलस आजाएगा या फिर आप कोई भी काम करना तो जाएंगे द्रियोश के साथ लेकिन वो पूरा नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप बीच में ही छोड़ने की प्रवती आपकी बनेगी या कहीं पर मैंनत करेंगे मैंनत करके कोई चीज जब फल प्राप्त करने का टाइम होगा वहां से कट करके फिर दुबारा मैंत करने लगेंगे आपने एक नारिया लेना है सुखा उसकी उपर की हेड जो कौनिकल है होती है तिकोना भाग उसको फोड़ा सा काटना है उसके अंदर काले सपे तिल डाले है और जीने का बुरा डालना है उसको डखना है और किसी भी अच्छे से देखिएगा कि साफसुत्रा स्थान रहे और ताकि चीठिया उनको ख़ले ऐसा करने से हेल्थ शूस आपके काफियां तक ठीकोने शुरू हो जाएंगे आलसपन भी आपका कम होगा रश्यक राशी वालों के लिए रहू का गो्चर हो रहा है योजितु का गोचर हो रहा है अपके दुथ्ट्र स्थान पे रहु जब अच्ट्रम्स्तान पे जाते हैं तो आपको जबर्दस फाइदे देते हैं आपके अनौन अरियास से यानि कि चीजें जैसे माइनिंग में इंट्रेस्स आपका बढ़ा जादा बढ़ना शुरू हो जाएगा बहुत स्ट्रांग इंटेंसिटी हो जाएगी रिसर्च करने के लिए तंत्र मंत्र इन सब चीजों की तरफ भी रुझान बहुत अधिक आपका होना शुरू हो जाएगा और बहुत खोज प्रविति की आप होने शुरू हो जाएगे तो अगर आप डिटेक्टिव हैं आप अगर जोतिश्री हैं या हीलर है तो यह सारे एरियास में या फिर साइंटिस्ट हैं आप सब के लिए समय बहुत अनुकूल है बहुत बढ़िया है कोई जबर्दस मेजर दिस्कवरी आप कर सकते हैं इस टाइम पे इस तेड़ साल के पीरिड में बहुत कुछ यहां पर अनुभूतियां आपको होंगी जो आपके लिए फाइदेवन स्थिथियां आपके लिए बना रही है अच्छी एक पॉसिटिव ग्रोग्त की तरफ लेकर के जाएगी जहां आपका यह सारे एरियस का सवाल है इंटुशन आपके बहुत बढ़ जाएगी जाएगी कि मैं कुछ बोल रहा हूं या बोल यह हो जा रहा है और आप सोचेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है तो घवरायमत यह सब होगा क्योंकि यह राहू आपके लिए करवा रहे हैं तो रहू क क्योंच के होने से इस तरह की स्थिथिया बन जाती है रिश्यक राशी वालों के लिए केतु का ट्रांजिशन सकीन हाउस में आने की घर परिवार की तरफ बिरादरी की तरफ अपने नए फेम जो भी एक अपने अर्जित कियावा है एक स्टेजस उस तरफ आप बिलाई बर जातना शुरू करेंगे क्योंकि शनी के साथ वहां पे केतु होने की वज़े से थोड़ा सा क्लाश लेकर के इस स्थिर्यों में आएंगे वहरागयोधपन करेंगे कहीं बात भी करनी है तो आप बात करने में इंट्रेस्ट नहीं लेंगे आप बोलना ही नहीं चाहेंगे इस चीज में बिल्कुल अक्टिविटी बहुत स्ट्रॉं कर देते हैं धन्दान यश नेम फेंश तरह वहभव की तरह आपको ध्यान नहीं रहता है आपको लगता है यह सब बड़ी मिथ्या है इन से बहा निकल के विप्ति को जाना चाहिए थी पीपल के पेड में जल देन चाहि попробaxe वह भ्यार में मिल एखने चाहिए ताक चीटियां उसको खा ले या काले सपह तिल मिला कर डाल देना चाहिये दनी राशी यानि के आपका लगन अगर धनु है या फिर आपकी राशी धनु है यानि की मून राशी चंदर राशी धनु है तो आप धनु राशी बनते हैं दनी राशी वालों के लिए के तु आपके ओचिकी हों के आपके लगन में बैठेंगे यहां पे अलड़ी शनी बैटे वहे हैं, जिस वजय से आप साड़े साथी के पूर्ण प्रभाव में हैं अभी, मद्य भाग हैं, उससे आप गुजर रहे हैं, तो काफी turmoils हैं, काफी उठा पटा कोरिये जीवन में, परिवर्तन की योग बन रहे हैं, कमफट जोन से बहा नि और आपको एक सही रहा दिखाई देनी शुरू हो जाएगी, कि हाँ यह मार्ग जो है, यह मेरे लिए सही है, और यहां पर मैं इस तरह से कुछ activities करूँ, तो मेरे को यहां पर मार्ग दर्शन अच्छा मिल रहे हैं, तो मेरे को यह फॉलो करना अच्छे है, मुझ के कि तू लगने में अगर आप बैठ गए और आप थोड़ा सा भी meditate करते हैं, या थोड़ा सा भी पूजा पार्ट करते हैं, आप यह जान लीजिए, कि जबरदस्त ज्यान की जो डाउन पूरिंग है, या एहसास है, वो आपके होना शुरू हो जाएगा, और एक enlightenment का process है, यह डेर साल में अगर आप meditation करते हैं, आप सिद्ध स्थिती में जाना चाहते हैं, निरवान की स्थिती में जाना चाहते हैं, मोक्ष की स्थिती में जाना चाहते हैं, यह समय बिब्कुल perfect है, अनुकूल है, आप इस तरफ थोड़ा सा अपनी प्रविती बढ़ाएगे, meditate अविश्य कोई बहुत अच्छी खबरे आपको मिल सकती है, मिड माई से लेकर के मिड जुलाई के बीच में जो phase है, इस phase में extra marital relationship के कुछ-कुछ योग बन सकते हैं, आपको ध्यान देने के अश्यक्ता है, और अगर आप single हैं, तो आप बहुत जादा partners एक के बाद एक, मैं जाना चॉ You'll keep feeling the best is yet to come, कि कोई भी जो है, जो बहतर है, वो अभी और भी आने वाला है, business के बड़े सारे options आपको मिलेंगे, sudden business opportunities आ सकती है, partnerships हो सकती है, जो अच्छी भी रहेंगी, और कभी-कभी बुरी भी रहेंगी, पर multiple partners जो है, उनको avoid करें, एक stable partner लेकर के आगे काम करेंगे, तो जाधा फाइदिल में रहेंगे, उपाई क्या करना है, शनी आपके लगने में मैटे हैं, सबसे पहले तो शनी देव को प्रसने करेंगे, आपने पनी माता की सेवा करनी है, यह तो अशक है ही, लेकिन उसके साथ-साथ आपने शनी मंदिर में जाके सरसुका तेल का च्छाया करना है, और साथ में अपने कोई भी यूस्ट लेदर प्रोटक्स जोते हैं, जैसे जूते वगरे होते हैं, उसको अविश्य आप ज़रू दान करिए, यह आपके लिए बहुत शुब रहेगा, और पीपल के पेड के नीचे सरसुका तेल का दिया मंगलवार और शनीवार को जलाएंगे, तो अत्यंत शुब स्थितियों में अपने आपको पाएंगे, साथ ही साथ अगर आप घर में सुन्दरकांट का पार्ट कर सकते हैं, तो अत्य उत्तम स्थितियां आपके लिए बनेंगे. मगर राशी वालों के लिए राहू का जो ट्रांसिट है अत्यंत उत्तम स्थिति में जा रहा है, राहू अपनी प्रबल स्थितिया आने की छटे घर में जाएगा, छटे घर में राहू बहुत पाफुल हो जाते हैं, और वहीं पे उचके अगर हो करके बैठ जाएंगे, फि बहुत ही जबरदस ट्रांसिट है, बहुत जबरदस फाइदे आपको होने वाले इस पूरे ट्रांसिट में, आपके अनिमीज जो हैं वह बिल्कुल ऐसे ऐसे करके धराशा ही होता जाएंगे आपके सामने, कोई टिकने वाला नहीं आपके सामने, बिंदास हो करके आगे अवरल सेहत में सुधार होगा हलाकि पेट में तोड़ा साती है कभी लेकिन ओर ऑफराल सेहत में सुधार होगा थे टेली आपिवटीज में आप ये जोश के साहत कलेंगे And you would know, fata-fata-fata-manipulation जो होता है कि किसको कैसे क्या बोलना है, किसको क्या काम Delegate करना है और बोलना है रहेंगे आपने रोज धिहान करना है पाच मिनट ही सही हो आपने बिल्कुल शिव जी का नाम लेना है ओम नमाज शिवाय का आप जब करें आपके लिए बहुत शुब रहेगा और साधी साथ अगर आप देवी की विए उपासना कर सकते हैं उससे बढ़िया तो कुछ आपके पंचमस्तान में राहू के जाने से तंत्र मंत्र जोतिश आधी चीजों में आपका ज्यादा ध्यान जाएगा साइंटिफिक स्टडी या फिर ऐसी एरियास जो जिनमें रिसर्च के बहुत आवश्यक्ता है या रिसर्च नहीं हुई है इन सारे एरियास की तरफ भी आपका जादा ध्यान जाने वाला उस तरफ हो सकता है आप कोई नहीं अकार्मिक स्टडी या कुछ एक नहीं चीज घ्यान अपना जरूर प्राप्त करना श्रीव करेंगे एजुकेशन पड़ाई लिगाई से संबंधें भी आपको जबरदस उचाल मिलेंगे बहुत अच्छे रज जाकारी हो सकती है आपकी केलिसनेस की वाज़े से खान दीजे या फिर अनाया सचाना कुछ ना कुछ आपका यहां पर यहां पर यह का योग या कुछ ऐसा बन सकता है आपको तोड़ा बालन्स करके चलना चीए लेकिन आपके रिष्टे जो है अपने बड़े बाही बाही जाएंगे रोटी जो है सबसे पहले निकालनी है और चुर चोटी निकालीगा एक कवी के नाम से गाय के नाम से कुट्टे के राम से यह बहुत शुब और स्थिया मनाएगा आपके लिए प्रोटेक्शन भी आपको बहुत देगा और काफी अच्छो चेंजिस आपके लिए मेन राशी वालों के लिए रहु चत्थ रुटतसान में और केटू जाएंगे आपके कारशत्र में तो कुछ ना कुछ तो आपको समाल लेंगे लेकिन शनी के सांथ होने के वज़े से कारशत्र में आप थोड़ा सा ध्यान नहीं देंगे जादा जिस वज़े से आपको नुकसान हो सकता है अपने ध्यान देने की आपशकता है आप अपनी आपके अनुकूलता आपके कारिश्यत्र मानी शुरू हो जाएगी ने फेम यह सब मिलना शुरू हो जाएगा में राश्यवालों के लिए राहू जब आपके चतुर्थ भाव में ट्रांजिट करेगा तो अचानक से मार्ता की सेहत काफी इंप्रूव होगी और उनके साथ संबंध भी आपके बहुर अच्छे होते जाएगे घर में बहुत कुछ मुझे न एक चेंजे जाते भी दिखाएगे था कि कुछ आपका एक में कुछ नया करना है नहीं प्रापर्टी लेनी है या इसी को बहुत बढ़ी आसा रेनोवेट करना है उस तरह के दिमाग में आपके घुटना शुरू हो जाएगा को एक नई गाड शुवाय का जप अवश्य करना चाहिए या शिवजी पे खीर आप चड़ाए ताकि कोई भी किसी प्रकार के विग्न हो उनसे आपको मुक्ती मिले और एकदम से आपके लिए स्थिया अनुकूल होती जाए तबंधो ये तो था राहू और केतु का ट्रांजिट बीच वीच में ग्रहे होते रहेंगे रहो केटू कि साथू उनके बारे मिं बात करेंगे इक और अलग वीडियो वे हालांकि मेंने शनी और के बारे में आपको बता एक ही दिया कि क्या स्थिथिया रहेंगे के टू और illustrates लेकूल पर दितारफ झान जाने लगता है। बिलकूल टिटाश का ट्रांजिट अमूमन सभी राषी वालों के लिए बहुत अच्छे आप lover और उंच्छीं बहुता मिलेंगे और प्रड़ेग्षन मिलेगा जबर्दस गेए बागा राषी वालों के लिली मैं इन रची वालों केृ ज्ञादा अच्छे हैंext अभी के लिए दीजे मुझे इजाज़त और राहू और केतु आपके घर में प्रसंता रखें, सुख सोहाद आपका बना रहें, उन्नत ही आपकी खुबो, यश, वैबव, दन, एश्वरे सब की आपको प्राप्ती हो, इसी कामना के साथ अभी दीजे मुझे इजाज़त, ले मुझे मेरी वेबसाइट है www.manditapante.biz, b-i-z-biz, आप वहाँ लॉग-इन करें, वहाँ क्वेरी सेक्शन है, उसमें जाकर के आप अपनी क्वेरी रेजिस्टर कर सकते हैं, अभी के लिए दीजे इजाज़त, नमस्कार, आपका नमस्त्री.